आपके पार्टनर्स की कलेक्टिव लेवल पे करेंट एनरजी और उनका नेक्स्ट एक्षिन आपके तरफ क्या होगा यह आज हम देखने की कोशिश करेंगे तो शुरू करते हैं गाइस देखते हैं क्या एनरजी निकल कर आती है तो शुरू करते हैं भगवान का नाम लेकर हरहर महादेव जैह हुशिव शक्ति जैह हुशिव शक्ति जैह हुशिव शक्ति जैह हुरादे कृष्ण जैह मेरे भाई मेजर अरकाना से लेंगे हम फाइफ कार्ट्स फाइफ कार्ट्स फ्रॉम मेजर अरकाना प्लीज गाइड करें इंजल्स क्या एनर्जी है आपके पर्सन का नाम ले लें आपके पर्सन के बारे में सोचें प्लीज गाइड करें इंजल्स मेरे व्यूवर्स के सबकॉंशिस माइंड में जिस भी पर्सन को लेकर वो सोच रहे हैं प्लीज गाइड करें, क्लेक्टिव लवल पे क्या एनर्जी हैं, आपके परसन की एनर्जी, फर्स्ट कार्ड दे एम्प्रेस, सेकेंड कार्ड दे चैरियट, हर हर महादे, तेम प्रेंस, तो मोर कर्ड्स, हरोफंट, वन मोर कर्ड्ड, इससे रहा नहीं गया, बर्दाश नहीं हुआ, भाग आया, बॉटम आफ दे डेक है, मून, मून से याद आया, इस बार मैंने अनिक्सपेक्टेड में बोला था, कि पानी से रिलेटेड खबरे आएंगी, उसके बाद से बे मौसम बरसात हो रही है, और कई जगह पे बाड की भी खबर आ रही है, रेड अलर्ट है, कहीं औरेंज अलर्ट है, बहुत सारे व्यूवर्स कमेंट कर रहे हैं, मेसेज कर रहे हैं, परसनल मेसेज वाटसब पे और बता रहे हैं कुछ गुजरात के हैं कुछ MP के हैं कुछ और भी अलग-अलग हाँ हिमाचल से भी कुछ हुआ है कल पानियोनी का कोई न्यूस लिंक भेजा था मुझे वहाँ के लोगों ने नौर्ट साइड कि मैं अनेक्सपेक्टेड में आपन और अगर उस दिशा में जा रहे हैं तो सोच समझ कर जाएं बाकी सब भगवान की इच्छा है तो ये मून का कार्ट देखी तो मुझे क्लिक किया एनिवेज शुरू करते हैं साइन यहाँ पर है मेश, एरीज, कर्क, कैंसर, सेजिटेरियस, धनू, टॉरस, वरिशब, कैप्रिकॉन, मकर और पाइसस, मीन आपके परसन का मून साइन या असेंडन हो सकता है ठीक है बात करते हैं इनकी एनर्जी की तो थर्ड पाटी से बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं साथी साथ कुछ लोगों के परसन थर्ड पाटी में बैलन्स बना कर चलने की एनर्जी में है मतलब अगर third party इनका परिवार है तो ये परिवार से बाहर तो नहीं निकल जाएंगे of course balance बनाने की कोशिश करेंगे शान्ति प्रियत धंग से कोई decision पर पहुँचने की कोशिश करेंगे यहाँ पर यह भी नजर आ रहा है कि यह जो discussions हैं यह जो problems हैं यह सब शादी को लेकर ही है because we have got hierophant चैक तो यहाँ traditions, rules, customs, norms जो भी हैं आपके person के या आपके उसको follow करते हुए ही problems चल रही है लेकिन overall energy positive है मतलब cards के according energy थोड़ी heavy है but result should be positive क्योंकि यहाँ balance की energy है let's clarify all the cards please clarify करे angels, Empress की energy क्यों आई है third party burden है कुछ लोगों के person के life, यह card आजीब चमकता है ना मतलब multi color समझ में नहीं आता क्या बोल रही थी, हाँ कुछ लोगों के person की life में third party burden है ठीक, बोज है और आपके person इस बोज से बाहर निकलना चाहते है कुछ लोगों के life में third party आप दोनों को एक होने नहीं दे रही है अडंगा बन कर बीच में खड़ी है तो यहाँ पर आपके person के उपर बोज डाला जा रहा है लेकिन आपके person manifest कर रहे हैं आपको और यह cycle end हो सकती है जो भी यह कार्मिक cycles चल रही है यहाँ पर यह cycles end हो सकती है चैरिट का card क्यों आया है definitely happy family की energy है यह अपने life में completion अपनी मर्जी से चाहते है जिनके साथ इनको खुशी मिलेगी यह उसी के साथ आगे बढ़ेंगे यहाँ break up की भी energy है तो यहाँ पर third party के बाद आया है तो यहाँ पर family के साथ इनका नोग जोक हो सकता है son, son represent, father, son represent, status, family, society tower की energy है जैसा मैंने कहा तो यहाँ destruction की energy है यह juggling situation से आपके person बाहर निकलेंगे strapped situation से आपके person बाहर निकलेंगे successfully तो यह energy है यह energy देख यहाँ third party भी है empress का card भी है empress के बाद chariot आया है तो definitely यह जो cards हैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत dominating energy है इनकी life में लेकिन आपके person यह सब को या तो peacefully balance करेंगे या cut off करेंगे temperance का card क्या बताना चाहता है temperance के card को clarify किया है seven of cups confusion we have temperance temperance को temperance ने ही clarify किया है with high priestess definitely आपके person बहुत सोच समझ कर निर्ने लेंगे और अपने निर्ने को छुपा कर रखेंगे hidden रखेंगे बहुत जादा लोगों से discuss नहीं करेंगे बहुत hidden way में यह action लेने वाली हैं लेने वाले है और यह जो action है यह बहुत balance लेकर आएगा आप दोनों के रिष्टे में confusion से बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं इनको पता है लेकिन उन्होंने किसी से discuss नहीं किया है hero friend का card क्यों आया है और कोई card आना चाहरा है let's hero friend को clarify किया है eight of pentacles king of pentacles five of cups and page of wands definitely यह एक solid commitment के साथ आना चाहते है यह grounded energy में आना चाहते है सोच समझकर एक long term रिष्टा चाहते है बट ऐसा हो नहीं पार है जिसकी वज़े से emotionally disturbed है बहुत जादा tension ले रहे हैं बहुत जादा upset है क्यों आयो बर्गेंडी प्यार करते हो ace of cups with the lovers lovers को हमेशा आप देखिएंगे रादे कृष्णे का card आता है major arcana से lovers का तो devil पीछे पीछे आता है या महादेव आते हैं शिव शक्ती तो devil पीछे पीछे आता है और devil को lovers ने clarify किया है with ace of cups and nine of pentacles यहाँ पर जो energy है clearly बता रहे है कि आप में से बहुत सारे viewers के person love life में awaken हो रहे हैं अपने life में एक solid action लेने की energy है one nine number, nine one nine number बहुत सारे लोगों को नज़र आ रहा होगा nine six या six nine six या nine six nine बहुत जादा लोगों को नज़र आएगा आपकी love life में कोई major shift आने वाला होता है अब आपको clarity देंगे और clarity कैसे देंगे बात करके देंगे अभी भी फिलहाल या आपको spy कर रहे हैं नज़र रख रहे हैं आने वाले समय में wish पूरी होगी तो यह energy है तो burden से wish तक का पूरा distance travel करके आएंगे आपके person energy काफी जादा लोगों के person की इस तरीके की है जैसे family में discussions चल रहे हैं family में बादचीत चल रही है जैशिव शक्ती ठीक है काफी लोग अपने relationship को बहुत time से hidden रखे थे बट अब यह hidden नहीं रखेंगे यह expressive बन रहे हैं अपने दिल की बातों को express कर रहे हैं लेट्स चेक immediate action क्या हो सकता है आपके person का 8 number is important 8 26 hours के अंदर की energy हो गिये love begins one number definitely 24 to 26 hours वापस आ रहे हैं आपके person movement नजर आ रहा है देखिए यहाँ पर भी movement है यहाँ पर भी movement है water energy है मतलब emotions बहुत हाई होंगे celebration का card भी है और कोई card 786 आ गया हमारे पास 77 आ गया 96 आ गया तो अभी मैंने आपको यह numbers दिये थे we have 369 we have 369 जो की fulfillment of wishes का number है आपकी wishes अगर पूरी होने वाली है या आपकी manifestation अगर पूरी होने वाली है तो यह number बहुत ज़ादा powerful माना जाता है then we have 786 786 लखी नंबर शिव शक्ती की एनरजी यहाँ पर definitely बहुत सारे divine unions या तो हो रहे हैं या होने वाले हैं and we have love begins we have 77 spiritual growth तो यहाँ बहुत सारे angel numbers हैं आप में से बहुत सारे लोगों को हो सकता ये angel numbers नजर आए और movement नजर आ रहे है we have 789 ठीक है तो तयार रहे है और कोई card clarify करना है तो मैं clarify भी कर देती हूँ बट करूं कौन सा suffering in silence को clarify करते हैं next action में क्यों आया है trapped है अगर कहीं तो सफर कर रहे हैं ये situation है जैसे किसी jail में कैद है ये देखिए या फिर financial problem की वज़े से suffering है क्या stand लेंगे आपके लिए इस रिष्टे के लिए judgment time truth yes action की energy है with authority 4-4 आया है यहां 144 भी आ गया बहुत सारे angel number आ गया हमारे पास तो यहां पे अगर आपके person, लोग, समाथ, society, family इन सब चक्करों की वज़े से नहीं ले रहे हैं तो इनका confidence बढ़ेगा heart chakra blockage हो सकता है जिसकी वज़े से वो डर रहे हैं heart chakra meditation करवाईए अपने person को heart chakra, root chakra, solar plexes, sacral यह 4 chakra heal होने चाहिए तब ही आपका relationship आगे बढ़ेगा चाहे आप married हो या unmarried हो ऐसा नहीं कि कोई married है तो उसके relation में चार चांद लगे होते हैं हमेशा meditation करते रहना चाहिए ताकि आपकी love life में आपकी married life में कोई problem ना है हमेशा चीज़ें smooth रहें positive रहें ठीक है let's check यह deck याद है आपको हुई है पुराना वाला इससे मैं personal reading करती हूँ यह मेरे starting से साथ इसकी हालत देखो कैसी हो गई है बड़ परसनल मैं इसी से करती हूँ एकदम accurate energy होती है please guide कर angels क्या message है मेरे viewers के लिए कुछ हफतों में कुछ लोगों को बहुत positive changes नजर आने वाले हैं कुछ लोगों को आने वाले हफते में कुछ बड़ी news मिलने वाली है trust रखे meditation करते रहें meditation से आपको आपके सवालों के जवाब मिलेंगे big happy changes आने वाले हफते में कुछ लोगों को बहुत positive changes मिलने वाले हैं फटा फट claim करें अभी सही समय नहीं चल रहा कुछ लोगों की life में हो सकता अभी सही समय नहीं चल रहा है बट आने वाले समय में अच्छा decision आप लेंगे आपके लिए लोग लेंगे कुछ लोगों को हो सकता ऐसा भी लग रहा हो कि क्या मुझे move on कर लेना चाहिए क्या मैं गलट direction में हूँ be assertive, active रहिए जो सोच रहे हैं दिल से सोच रहे हैं अपनी intuition की सुनिये और अगर आपको अभी भी लगता है अभी भी कुछ अच्छा हो सकता है then wait and have patience तो यह थी गाइज आज की reading and guidance थैंक यू सो मच टेक केर अफ यूरसल्फ बाबाई